का दिन की पुलीस कस्टडी मिली थी उसमें पुलीस ने काफी हत तक इंवेस्टिकेशन किया है और आगे को अशायद आगे के इंवेस्टिकेशन के लिए उनके पुलीस कस्टडी की जोगत नहीं है तो court ने उनको judicial custody यानि jail custody दी है मगा यहां उनकी तकलिफ खतम नहीं होती है मैसूर पुलीस यहां आके खड़ी हुई है मैसूर पुलीस के पास जो है एक संगीन मामला जो है 376 का उसके अंदर transfer warrant है जहां उनको ले जाके मैसूर court में 24 साइक को हाजिर करना है और उसके अलावा वहां पर उनको और भी कई FIR है और काफी कुछ नेगोशियाबल इंस्रुमेंट एक एंदर warrant issued है तो आज 99% जो है दॉपर को court ये फैसला दे सकती है कि इनको मैसूर पुलीस को सौब दिया जाए क्या मैसूर जाने के बाद भी ये केस शलेगा नहीं ये केस खतम नहीं हुआ सवाल यहां सिर्फ इतना था कि उनकी पुलीस का स्टरी की जोगत है या नहीं तो court ने इतना ही काया कि पुलीस का स्टरी की जोगत नहीं है investigation आगे continue रहेगा investigation होने के बाद में जो है पुलीस चाशित डखल करेगी और उसके बाद केस चलेगा तो investigation continue रहेगा जैसे आपको सर ने सारा कुछ बता दिया है केस में progress हो गया है बहुत हद तक investigation हो गई है इसलिए आज court को court ने JC दे दिये अब मेसूर पुलीस के लिए उनकी क्या order आती हम उसका इंतजार कर रहे और उसके बाद अगर उनको custody मिलती है तो उनको मैसूर पुलीस लेके जाएगे सर ने सौरागी सर और फालगुनी मैम यहां पर है जै जै जी भी है यह लोग केस लड़ रहे हैं मैं कोट कचेरी कानून मैं नहीं जानती हूँ बट मैं accused हूँ और मैं आई हूँ और कानून को नचा नहीं सकते कानून के हाथ में है वो अभी पता चलेगा मैं बता नहीं कुछ हो रहा है लड़ाईयां हो रही बापरे डर लग रहा है मैं आपको आपसे इंटरव्य कर रहे हूं ना पहले सरका ले लिया ना आपने